बात करते हैं Laplace equation से। इससे पहले हमने हीट इक्वेशन की बात करी थी। Laplace equation में सॉल्यूशन कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले Laplace equation क्या होती है, u x x plus u y y equal to zero. अब हम इसे यू वाई वाई को हम राइट हैंड साइड पे ले जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा। और यदि हम यू का सॉल्यूशन देखें तो यू किस टाइप का, एक्स और वाई पे डिपेंड करता है, तो u as a function of x y हो जाएगा। अब यहाँ से u equal to x y से हम you x x और यू वाई वाई की वैल्यू निकालेंगे। You x x करेंगे यानी कि एक्स के रेस्पेक्ट में दो बार पार्शियल डिफरेंशिएशन, तो एक्स डबल डैश एक्स आ जाएगा इंटू वाई आ जाएगा, क्योंकि वाई हमारा यहाँ पे कांस्टेंट की तरह वर्क करेगा। अब की बार यू वाई वाई निकालेंगे तो एक्स हमारा कांस्टेंट की तरह वर्क करेगा और वाई का डबल डैश हो जाएगा, यानी कि वाई के रेस्पेक्ट में दो बार पार्शियल डिफरेंशिएशन हो जाएगा। अब ये जो दोनों you x x और यू वाई वाई है, ये वैल्यू यहाँ पुट कर देनी है। जैसे हम ये वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो हमारी ये वैल्यू निकल कर आ जाएगी। इसे किसी वैल्यू कांस्टेंट के के बराबर रख लेंगे। अब के की अलग अलग वैल्यू के लिए यहाँ पर हम जब डेरिवेशन निकालते हैं अलग अलग वैल्यू के लिए एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। के की वैल्यू सबसे पहले हम जीरो लेंगे, फिर लैम्डा लेंगे, फिर माइनस लैम्डा स्क्वायर। के की वैल्यू जैसे हम जीरो लेते हैं तो c one c two x type का हमारा सोल्यूशन आएगा। और जैसे हम उसमें ये वाली गिवन हमें, हमें हमेशा जब भी Laplace equation गिवन होगी इसमें चार इस टाइप की कंडीशन गिवन होगी, तो जब भी हम k equal to zero put करेंगे और ये दोनों कंडीशन अप्लाई करेंगे तो हमारा जो कॉन्स्टेंट आता है सी वन सी टू, इनकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि इनकी वैल्यू जीरो हो जाएगी सभी की, तो हमारा ट्रिवियल सॉल्यूशन हो जाएगा, जीरो सॉल्यूशन, उसका कोई फायदा होगा नहीं। ये हम डेरिवेशन में जो दिखाते हैं, पर क्वेश्चन में हमें ये जरूरत नहीं पड़ती। हम बात करें लैम्डा स्क्वायर की, यहाँ पे भी सेम कंडीशन आएगी। यहाँ पर भी हमारे जो तीनों चारों कांस्टेंट जो होंगे हमारी उसकी वैल्यू इन कंडीशनों से जीरो हो जाएगी, तो उसका भी हमारा कुछ फायदा होगा नहीं क्वेश्चनों में। अब क्वेश्चनों में हमारा मेनली काम आएगा k equal to minus lambda square, इससे हमारा सॉल्यूशन निकलेगा। तो यहाँ पे हम direct k equal to minus lambda square रख लेते हैं। उसके बाद इसे जब एक्स के साथ लेंगे माइनस लैम्डा स्क्वायर को तो ये इक्वेशन बनेगी, और जब वाई के साथ लेंगे तो हमारी ये वाली इक्वेशन बनेगी। अब एक्स के साथ लेने पर इसका सी एफ निकालेंगे, सी एफ निकालना आपको आता ही होगा, तो m equal to plus minus lambda I आ जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पे हमारा कौन से कॉम्प्लेक्स रूट है तो हमारा इस वजह से सी एफ क्या आएगा, c one cos lambda x c two sine lambda x equal to zero है राइट हैंड साइड पे, तो हमारा पर्टिकुलर सोल्यूशन इसका जीरो आएगा, तो सी एफ ही इसका कंप्लीट सॉल्यूशन होगा। सिमिलरली वाई इक्वल टू भी हम निकालेंगे, यहाँ पर हम इसके एम की वैल्यू निकालेंगे तो प्लस माइनस लैम्डा वाई आएगी। यहाँ पे देख कॉम्प्लेक्स नहीं आ रही है, यहाँ पे अलग अलग दो डिस्टिंक्ट वैल्यू आ रही है, तो इस बार सी एफ क्या हो जाएगा, सी वन ई की power lambda y plus c two e की पावर माइनस लैम्डा वाई। ठीक, अब यहाँ से एक्स और वाई की हमें वैल्यू निकल गई है, और you equal to क्या था हमारा एक्स इंटू वाई, तो हम u equal to x into y करेंगे तो ये हमारा सोल्यूशन आ जाएगा। पर यहाँ पे हमें कॉन्स्टेंट की वैल्यू निकालनी है, वो किसकी हेल्प से निकलेगी, जो हमारी ये गिवन कंडीशन होगी, जो हमारी ब्रैकेट में कॉलम में पूरी बनी हुई है, ये सात चारों कंडीशन की हेल्प से। हम सबसे पहले u x equal to zero put करेंगे, u x zero equal to zero put करेंगे, यानी कि y equal to zero, y equal to zero, x को एक्स ही पुट कर रहे हैं तो एक्स में तो एक्स वाली टर्म ही है कैपिटल एक्स में, तो इस पर तो कोई असर पड़ेगा नहीं, वाई पर असर पड़ेगा, वाई में y equal to zero put करेंगे तो यू की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो y equal to zero put करने पर ये हमारा वन बन जाएगा, ये भी हमारा वन बन जाएगा, तो ये सी थ्री सी फोर है, याद रखें क्योंकि c two c one c two हम यहाँ ले चुके हैं। तो सी थ्री सी फोर हमारा into x, u equal to x मैंने डायरेक्ट एक्स ही रख लिया क्योंकि एक्स पे कोई वैल्यू डिपेंड हो नहीं रही इस वाली कंडीशन में, एक्स जीरो है तो एक्स की जगह एक्स ही पुट कर रहे हैं, तो x into C three plus C four आ जाएगा, इक्वल टू किसके आ जाएगा जीरो, क्योंकि इक्वल टू जीरो यहाँ पे सोल्यूशन यू। तो यहाँ से सी थ्री और C four, C three equal to minus C four आ जाएगा, यानी कि इन दोनों को आपस में माइनस से रिप्लेस कर लेंगे। अब नेक्स्ट कंडीशन अप्लाई करेंगे u zero y equal to zero. अब की बार क्या होगा, वाई पे कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि वाई वाली टर्म, इसमें वाई वाली टर्म आ रही है तो वाई की जगह वाई पुट करना है हमारा, लेकिन एक्स की जगह जीरो वाली में दिक्कत आएगी, तो एक्स की जगह जीरो हम पुट करेंगे जैसे यहाँ पर, तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, एक्स की जगह कोस जीरो हमारा वन हो जाता है, यानी कि सी वन बचेगा खाली एक्स वाली टर्म में और वाई वाली टर्म हमारी ऐसी हो जाएगी। तो जैसे हमारा सी वन इसमें एक्स वाली टर्म में into y equal to zero, zero की इक्वल टू की पुट करा क्योंकि हमारे zero y equal to zero condition की बनती है, ठीक है। यहाँ से हमारा c one equal to zero, हमारे नेक्स्ट कॉन्स्टेंट की वैल्यू भी आ चुकी है c one equal to zero, तो ये हमारे तीनों कॉन्स्टेंट की वैल्यू आ चुकी है। अब नेक्स्ट कंडीशन यूज करेंगे u l y equal to zero, जो हमारी थर्ड कंडीशन है, इससे हम सी टू पे कंडीशन देखेंगे क्या बनेगी। अब यहाँ पे हमारे वाई की जगह वाई पुट करना है अगेन, तो वाई वाली इक्वेशन को हम छेड़ेंगे नहीं, केवल एक्स की जगह एल पुट करना है तो इसे देखेंगे। एक्स ये हमारा ऑलरेडी जीरो हो चुका है सॉल्यूशन में, तो इसे हम कंसीडर ये सॉरी ये हमारा मतलब सी वन की वैल्यू जीरो आ चुकी है, वो तो खेल कंडीशन, सी वन की वैल्यू जीरो आ चुकी है तो इसे हम कंसीडर नहीं करेंगे, हम इसे करेंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या है c two sine lambda x और इंटू वाई की वैल्यू हमारी ये पूरी है, तो एक्स इंटू वाई हमारा यू हो जाएगा, तो हमारा ये हो गया c two sine lambda x into c three, हमने सी थ्री ले लिया और माइनस यहाँ पे साइन ले लिया, सी फोर की जगह माइनस सी थ्री के इक्वल कर लिया, तो ये हमारा यू की वैल्यू आ गई। अब यू की वैल्यू पे हमें सिंपली यहाँ पे u l y equal to zero put करना है, यानी कि एक्स की जगह एल पुट करना है, वाई हमारा ऐसे का ऐसे ही रहेगा क्योंकि वाई की जगह वाई है, तो यहाँ से इक्वल टू जीरो पुट करना है, तो c two sine lambda l into c three, ये पूरी कंडीशन हमारी ऐसी की ऐसी इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से यदि हमें हम सी थ्री या सी टू को जीरो ले लेंगे तो ये हमारी अगेन ट्रिपल सोल्यूशन बन जाएगा। ट्रिपल सोल्यूशन का मतलब क्या है, यहाँ पे अगेन जीरो बन जाएगा पूरा सोल्यूशन। तो इस जीरो सोल्यूशन को बनने से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, कॉन्स्टेंट को जीरो ना लेते हुए हम साइन लैम्डा एल को जीरो ले लेंगे, तो जिससे हमारा सोल्यूशन जीरो ना बने। तो sine lambda l equal to zero आ जाएगा और साइन जीरो कब होता है, साइन एन पाई पर, तो sine lambda l equal to sine n pi आ गया, तो लैम्डा की value n pi by l आ गई यहाँ से, ठीक। अब ये जो एन पाई बाई एल है लैम्डा की वैल्यू, ये हम इस वाले सॉल्यूशन में रख लेंगे क्योंकि फाइनली तो सोल्व हो गया हमारा यही आ रहा था, तो इसमें लैम्डा की जगह n pi by l put करना है। बस जैसे ही हम लैम्डा की जगह n pi by l put करेंगे तो ये वाली इक्वेशन बनकर आ जाएगी हमारी। लैम्डा की जगह हर जगह हमने n pi by l put कर लिया। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक और हम मैनिपुलेशन करेंगे कि हमारा सी थ्री, सी टू और सी थ्री होगा। हम हमेशा डेरिवेशन में देखेंगे एन टाइप की टर्म होती है, यहाँ पे c n b n d n इस टाइप के समेशन लगे होते हैं, यहाँ पे समेशन होता है। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, simply c two into c three को एक नया कॉन्स्टेंट मान लेंगे सी एन, ठीक, जिसकी वैल्यू हमारी किससे हाफ रेंज सीरीज से निकलती है, जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे जिस बारे में। तो इंटू हमारा ये पूरी सॉल्यूशन हो जाएगा, यानी कि c two into c three को सी एन मान लिया और ये पूरा सॉल्यूशन हमने ऐसी का ऐसी लिख लिया। तो ये हमारी Laplace equation की यू एक्स वाई की वैल्यू आ गई पूरी कंप्लीट होकर। तो इस तरीके से हम वैल्यू निकालते हैं।